नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। एजुकेशन न्यूज़ की तरफ से एक प्रमुख खबर आई है कि श्रीमान शिक्षा मंत्री जी गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि बवाल मचाने के लिए झूठ बोल रहे हैं प्राइवेट स्कूल वाले, नहीं खुलेंगे पाँच सितंबर से प्राइमरी स्कूल। ऐसी खबरें आई थी सोशल मीडिया पर, काफ़ी वायरल भी हो रही थी कि जो कक्षा एक से आठ तक है वो जल्दी ही पाँच सितंबर से खोली जाएंगी और नौ से बारह तो जैसे एक सितंबर से खुलनी है। लेकिन ये सारी खबरें हैं जो अफवाह है, ऐसी कोई बात नहीं की गई। जो प्राइमरी स्कूल्स हैं वो पाँच सितंबर से नहीं खुलेंगे। खबर को थोड़ा विस्तार से देखते हैं और जानते हैं कि असल में मुद्दा क्या है। rajasthan में पाँच सितंबर से प्राइमरी स्कूल खोले जाने की अफवाह पर शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने अंकुश लगा दिया है। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि पाँच तारीख से प्राइमरी स्कूल खोलने के मुद्दे पर कोई बात ही नहीं हुई। कुछ स्कूल संचालक सिर्फ बवाल खड़ा करने के लिए इस तरह की अफवाह फैला रहे हैं, जबकि हकीकत में ऐसी कोई तैयारी नहीं है। तो यहाँ पर स्पष्ट हो जाता है कि आने वाले कुछ दिनों में भी अभी स्कूल खुलने की संभावनाएं नहीं हैं। शुक्रवार को प्रदेश के निजी स्कूल संचालक जयपुर में इकट्ठा हुए थे, जहां ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर धरना दिया जा रहा था। इस धरने से पांच सदस्य प्रतिनिधिमंडल शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा से मुलाकात करने पहुंचा था। निजी स्कूल संचालक संघ के पदाधिकारियों ने मीडिया में अपनी मांगों पर सहमति की बात कही थी। उन्होंने बताया था कि कक्षा नौ से बारह तक स्कूल खोलने के बाद पाँच सितंबर तक कक्षा एक से आठ तक के भी स्कूल खोल दिए जाएंगे। लेकिन अब शिक्षा मंत्री जी ने निजी स्कूल संचालकों की मांग को सिरे से खाजिर, खारिज कर दिया है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ने कहा है कि प्राइमरी स्कूल खोले जाने से सबसे पहले चिकित्सा विभाग के सुझाव लिए जाएंगे, मुख्यमंत्री स्तर पर चर्चा की जाएगी, लेकिन फिलहाल ऐसी कोई तैयारी नहीं है। उन्होंने कहा है कि निजी स्कूल संचालक संघ के पदाधिकारी द्वारा गलत तथ्य फैलाए जा रहे हैं, जो सरासर गलत है। मेरी उनसे इस विषय पर कोई बातचीत नहीं हुई। शिक्षा मंत्री ने कहा कि कुछ स्कूल संचालक भीड़ इकट्ठा कर नेतागिरी करने में लगे हैं, जो जनता को भ्रमित करने के लिए झूठ फैला रहे हैं। ऐसे झूठे लोगों से अब मैं भविष्य में कभी नहीं मिलूंगा। तो यहाँ पर जो इस ये मुद्दा है प्राइमरी स्कूल खोलने को, इसको लेकर जो शिक्षा मंत्री जी हैं वो थोड़े से नाराज़ हैं और उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि अभी इसके लिए कोई तैयारी नहीं है, पहले शिक्षा चिकित्सा विभाग से बात की जाएगी और एक उच्च स्तरीय बैठक होगी, उसके बाद ही इसके ऊपर कोई निर्णय लिया जाएगा। तो खबर से यह स्पष्ट होता है कि अभी जो प्राइमरी स्कूल है वो खुलने वाले नहीं हैं। जो ऑनलाइन की जो प्रक्रिया है वो सतत अभी चलती रहेगी। उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। आप लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.